आज के इस वीडियो में करेंगे हरियाना पुलिस कॉंस्टेवल एक्जाम के लिए प्राचीन भारत का इतियास, मद्यकालिन भारत का इतियास और आधुनिक भारत का इतियास तीनों कबर करेंगे एक वीडियो के माध्यम से तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो प्राचीन भारत की प्रथम बास्तविक एतिहासिक पुस्तक मानी जाती है तो ये मानी जाती है ओप्सिन भी राज तरंगणी मानप को आग की जानकारी जो है ये कब हुई तो ये हुई ओप्सिन है निम्न पुरा पासान काल में कुम्बकारी कपसे प्रारम होई तो कुम्बकारी प्रारम होई ओप्शन सी नव पासान काल से कोल्डी हवा का सम्मन्द जो है वो किसे से है तो वो है ओप्शन है चावल के प्राचिंतम साच्छ से पस्व पालन का जो साच्छी है ये सम्बंदित है तो ये सम्बंदित है उप्षिन डी मद्य पासान काल से अगला है सैंदफ सब्विता के लोग किस की पूजा करते थे तो ये करते थे उप्षिन पस्व पती की पूजा करते थे और अगला है सेंदफ सब्विता किस सुरूब में थी तो ये थी option भी नगरिय सब्विता में Next question है सेंदफ सब्विता का एक इस्तल है लोथल ये किस राज्ज में इस्तित है तो ये इस्तित है आपका option सी गुजरात में Next question मनता है guys मोहन जोदोडो की सबसे बड़ी इमारत जो है वो कौन सी थी तो ये थी option सी ब्रहद इसनानागार भारत में मुर्ति पूजा का प्रारम कब से माना जाता है तो option A हडपा काल से हडपा के किस इस्तल से कबरिस्तान एच्च संस्कृती के साच्छे मिले हैं तो आपसन B हडपा से रिगवेद के सबसे महत्पूर देपता कौन थे तो आपसन A इंद्र नेक्स्ट किस गरंथ में सरपर्थम राजा परिच्छित का उलेक मिलता है तो आपसन A अथर्ब वेद में अगला कोशन मनता है सबसे पहले राज्या विसे की परंपरा कबसे प्रारम हुई थी तो आपसन B रिगवेदिक काल से सबसे प्राचीन सोन सिक्का कौन सा था तो ये था आपसन C निस्क था प्रसिद गायत्री मंत्र किस बेद में उलेकित है तो आपसन A रिगवेद में बैदिक काल में राजा को सुच्छा से दिया जाने वाला उपहार क्या कहलाता था आपसन C बली रिगवेद में कुल सूक्तों या मंत्रों की संख्या जो है वो कितनी है तो आपसन C हो जाएगा 1028, 1028 बैदिक काल में इंद्र के बाद दुसरा प्रमुक देपता कौन था तो ये था आपसन C अगनी बेदांग की कुल संख्या कितनी है तो बेदांग की कुल संख्या है आपसन D छे आरेयों का मूल निवास इस्तान था आपसन B एसिया माइनर बैदिक समाज में नियोग सब्द का क्या आर्थ है आपसन C आपका अंसर हो जाएगा अस्ता ध्याई के लेखक कौन थे तो अस्ता ध्याई के लेखक थे आपसन C पाड़ेनी पतंजली का संबन किस रचना से है तो आपसन D महाभास से है उत्तर बैदिक काल में धार्मे क्रियाओं में कौन सा मुख्य था आपसन C कर्मकांड नचिकेता और यम के बीच सुप्रसित संबाद किस उपनिसद में बढ़ने थै आपसन C कठो पनिसद में बैदिक सभा और समिती को किस देपता की दो पुत्रियां कहा जाता है तो आपसन C प्रजापते की प्राचिन समय में बिहार को किस नाम से जाना जाता था तो आपसन C मगद 16 महा जनपदों की सूची किस गरंत में उपलब्द है तो आपसन B अंगुत्तर निकाए तो लक्का पीम गरंत सम्बंदित था तो आपसन B ब्याकरण से सम्बंदित था अगला है कावेरी पतनम किनका मुख्य वंदर गाथा तो आपसन B चोलों का संगम युगिन किस पांड सासक ने समुद्र पूजा प्रारम करवाई थी तो आपसन A नेडियोन ने संगम काल में सरवाधिक प्रचलित उद्योक कौन सा था तो आपसन A बस्तर उद्योक कलिंग राज भारत के किस राज्य या बरतमान में इस्तित था आपसन B ओडिसा में असोक ने किस सिला लेक में कहा था सभी मनुस्य मेरी संतान है तो ये कहा था आपसन C प्रथम प्रथक सिला लेक में नेक्स्ट है निमलिकित में से किस एक राजा देश या इस्तंब लेक में असोक के विक्ति गत नाम का उलेक मिलता है तो आपसन D मास्की नेक्स्ट है मौरिकाल का मानक सिक्का कौन सा था आपसन D पन अगला है चानक का अने नाम क्या था तो ये था आपसन B विश्नु गुप्त नेक्स्ट है पाठली पुत्र प्रसासन का बढ़न किस ग्रंथ में उपलब्द है आपसन B इंडिका में उपलब्द है बिंदु सार किसका पुत्र था तो बिंदु सार पुत्र था आपसन B चंदरगुप्त मौरे का सबसे पहले भारत आने वाला विदेसी राजदूत कौन था तो आपसन E मेगस थनीज असोक के अभी लेखों को सरप्रतम पढने का सरे किसको प्राप्त है तो ये प्राप्त है ओपसन E जेम्स प्रिंसेप को प्राप्त है नेक्स्ट है महत्मा बुद्ध ने अपना प्रतम उपदेश कहां दिया था तो ये दिया था ओपसन D सारनात में अगला कोशन बनता है प्रतम बौध सभा किसके सासन काल में हुई थी तो ये हुई थी ओपसन E अजात सत्रू के गांधार कला में बुद्ध को प्रतिबिंबित किया गया था तो ओपसन C ग्रीक रोमन सैली में तीसरी बौध संगीती किस सासक के समय में हुई थी तो ओपसन C असोक के महत्मा बुद्ध का जनम लुम्बनी बन में हुआ जो बरतमान में कहां पर इस्तित है तो ओपसन E नेपाल की तराई में किस बौध ग्रंध में संग जीवन के नियम प्राप्त होते हैं तो ओपसन C बिने पिटक में एलोरा में गुफाएं और सैल करत मंदिर किसे से सम्बंदेत है ओपसन D हिंदूओं बौध़ों और जैनों से किस जैन तीर्थंकर का लक्षण सर्प फण है तो ओपसन C पार्षनात निर्गरंत किसे कहा जाता था तो ये कहा जाता था ओपसन E जैनों को नेक्स्ट है जैन धरम के 24 वे तीर्थंकर कौन थे तो ओपसन C महाबीर और जैन धरम के प्रतम तीर्थंकर कौन थे ओपसन C रिसबदेब अगला खोशन है सूची एक को सूची 2 से सुमेलित कीजिए तता नीचे दिये के कूट का प्रियोकर सही उत्तर का चैन करना है तो इसमें से कौन सा सही होगा इसका हो जाएगा ओपसन B पहला देखिए पार्सनात इसका हो जाएगा तीसरे से सरप और आदिनात का हो जाएगा ब्रसप महावीर का हो जाएगा सिंग और सांतीनात का हो जाएगा हीरण किस सासक ने दो अस्सुमेग मेद यग करवाय थे तौपसने पुस मित्र सुंग ने किसने भारत में सरप्रतम सोन सिक्के चलवाय थे तौपसन सी हिंद यवन अस्स गोस ने किस ग्रंद की रचना की थी तौपसन भी बुद्ध चरित कनिस्क का राजबैद कौन था तौपसन सी चरक भागवत धरम का पहला अविलेकिय साच्छ कहां से मिलता है तौपसन भी हेलियोडोरस के बेसनगर लेक से परम भागवत उपादे धरन करने वाला प्रतम गुपत सासक कौन था चंदरगुपत दुती है समदरगुपत के प्रयाग प्रसस्ती का लेका कौन था तौपसन भी हरी सेन भारत में हून सत्ता की स्तापना किसके नेत्रत में हुई थी तो तोर माल के किस लेक में सती प्रता का उलेक मिलता है तो option है एरण अविलेक मद्ध प्रदेश में सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिये के कूट का प्रियोकर सही उत्तर का चैन करना है सूची एक में संबत है और सूची टू में किस समय से करना ये दिया गया है और कूट के मद्धम से आपको बताना है तो option है पहला है विक्रम संबत ये सुरू होता है 58 इसापुर्व फिर सक संबत ये सुरू होता है 78 फिर गुप्त संबत ये सुरू होता है 320 इसापुर्व फिर कली संबत ये होता है 3102 इसापुर्व हर्स को किसने पराजित किया था तौपसन डी पुलकेसियन दुतिये ने अब करेंगे गाइस मद्द कालिन भारत का इतियास इसमें पहला कोश्चन है अरवो के आक्रमन को जानने का महत पूर्ण सुरोत है तौपसन भी चचनामा भारत में सर प्रथम इसलामी राज की स्थापना किसने की तौपसन डी गौरी बंस ने महमूद गजनबी का सबसे प्रसिद्ध आक्रमन कौन सा था तो सोमनात मंदिर गुजरात पर दस्व चौब पच्चिस इस्वी में किया था सुल्तान की उबादी धारन करने वाला प्रथम सासक कौन था तौपसन डी महमूद गजनबी ग्यारभी सतब्दी में महमूद गजनबी के आक्रमन के समय गजनबी के साथ कौन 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 प्रसिद्ध अरभी यात्री भारत आया था तो अलबरूनी अगला कोशन है निम्न लेखक पुस्तकों को सुमेलित कीज़े एक में लेखक हैं दुसरे में पुस्तक हैं तो इसको कूट के माध्यम से मिलान करना है तो इसमें हो जाएगा ओपसन है पहला है अलबरूनी इनका हो जाएगा तहकीक हिंद फिरे फिर्दोसी तो मेंसे कौन सा युद्ध सही सुमेलित नहीं है तो गलत बाला बताना है तो उपशन D बागी के तीन सही जैसे कि तरायन का प्रताम युद्ध 1192 र humility गोरी और प्रतिवेरा चौवान तरायन का दुतिय युद्ध 1192 गोरी और प्रतिवेरा चौवान तॉपसन ने कुतुबुद्दीन एवक को दिल्ली सलतनत पर तुर्क सासकों में सबसे लंबा सासनकाल किस बंस का था? तॉपसन सी तुगलक किस दिल्ली सासक ने चांदी का टका और तामे का जीतल सिक्का जारी किया? तॉपसन सी इल्तुतमिस अगला है सिजदा लेट कर प्रवणाम करना और पैबोस सुल्तान का चरण चुम्बन करना प्रथा का किस सासक द्वारा प्रारम की गई थी? तॉपसन भी बलबन प्रसिद भार्षी तेवार नौरोज किसने मनाना सुरू किया था? तॉपसन ने बलबन ने सरवादिक मंगोल आकरमण किस सासक के समय में हुए थे? अपसन डी अलाओ दिन खिलजी किस सासक ने गोडा दागने हुलिया वेवस्ता और सैनिकों को नकत वेतन देने की प्रथा प्रारम की थी? तॉपसन ने अलाओ दिन खिलजी अलाओ दिन खिलजी की सबसे महत्पूर विजय कौन सी थी? अपसन सी कि तॉड की विजय किसे विश्तु का सुल्तान, प्रतवी के सासकों का सुल्तान, यूग का विजयता, जनता का चरभाहा, आदि उपादिया प्राप्त थी? तॉपसन ने अलाव दिन खिल जी को सूपी संत निजामुद्दीन ओलिया ने किस सासक के प्रती हुजूर दिल्ली अभी बहुत दूर है की घोसना की तॉपसन डी गया सुद्दीन तुगलक दिल्ली के निम्लिकित सुल्तानों में से किसे इतियास कारों ने बिरोधों का मिस्रण कहा था तॉपसन सी मुहमबद बिन तुगलक निम्लिकित में से कौन सा तथे जो है वो सही है तो सारे तथे सही है पहला है अमीर खुसरों का जो जनम हुआ था कास गंज के पट्याली नामाकिस्तान में हुआ था बी है अमीर खुसरों को तूतिय हिंद या भारत का तोता कहा जाता था अगलाय सितारवा तबले के अविस्कारक तता खड़ी बोली के जनक थे अमीर खुसरों अगलाय महमद बिन तुगलक ने दिवाने को ही नामक बिभाग की स्थापना की थी यहे एक क्या था ओप्शन बी क्रसी बिभाग था निमलिकित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था ओप्शन बी महमद बिन तुगलक सैयद बंस का संसापक कौन था तो गाइस यह हो जाएगा आपका सती सैयद बंस का संसापक कौन था तो इसका हो जाएगा ओप्सन D, खिज जिर्खा दिल्ली पर प्रथम अफगान सामराज की स्थापना का स्रे किसे दिया जाता है? ओप्सन D, बहलोल लोदी किस सल्तनत कालिन सासक ने 1504 S.B. में आगरा सहर के स्थापना की थी? तो ओप्सन C, सिकंदर लोदी दिल्ली सल्तनत के दौरान प्रसासन का मुख्या कौन होता था? तो सुल्तान और दिल्ली सल्तनत की राजकी अबासा क्या थी? ओप्सन E, फार्सी अपनी कविताओं में सबसे पहले हिंदी का प्रियोकिस मुस्लिम साहितिकार ने किया था? ओप्सन C, अमीर खुसरो कवीर, अकवर के समकालीन थी, ये गलत बांकी के तीन साहिएं जिसमें पहला है अलबार, बैस्टनफ संत, नैनार सहिप संत थे संकराचार अदोयत वादी को प्रचन बौद भी कहा जाता है भक्ती अंदोलन के प्रतम प्रतिपादक रामा नुजा चारे थे किस गरंथ में कवेर की इस इच्छाओं को संकलित किया गया है तो इसका हो जाएगा ऑप्शन B, बीजक जहां गीर ने किस सिख गुरू को खुसरों को सरण देने के आरोब में मनत्यु दंड की सजा दी थी ऑप्शन D, गुरू अर्जुन देप सिखों के अंतिमबा दसवे गुरू कौन थे ऑप्शन D, गुरू गोविन्द सिंग भारत में कौन सा संपरदाए सिलसिला सबसे अधिक प्रसिद हुआ था तो आप्शन C, चिस्ती सिलसिला सूपी संपरदाएओं को किस नाम से जाना जाता है सूपीयों के आराम गहा को क्या कहा जाता है संत बिध्या रन्ने से प्रणला लेकर किस ने बिजय नगर 1336 सिभी में समराज की स्थापना की थी तौपसने हरियर एबम भुक्का ने किस विदेशी यात्री ने विजय नगर राज को दुनिया का सबसे सुन्दर बाभब्ब सहर कहा था तौपसन सी योजाएगा अब्दुलरजाक विजय नगर राज में किस विभाग को अथाबन या अठाबने कहा जाता था तौपसन भी भूराजसु विभाग पुर्तिगाली गवर्नर अलवू करक के साथ किस विजय नगर सासक के संबंध थे तौपसने कृस्न देव राए विजय नगर सामराज का सबसे प्रसिद बंदरगा कौन सा था तौपसन डी काली कट अगला कोश्चन है विजय नगर के राजा को कौन सी उपादी दी जाती थी तौपसन सी राय जौनपुर में सरकी राजवन्स का संस्थापक कौन था तो मलिक सरवर निमलिखित में से किस युद्ध से भारत में मुगल्स राज की नीप पड़ी थी तौपसन ने पानी पत का पर्थम युद्ध बाबर ने किस युद्ध में जेहाद की गोंसना की थी तौपसन सी खानबा के युद्ध में सेरसा का वास्तवे के नाम क्या था तौपसन सी फरीद भारत का पहला सासक जिसने अपना सामराज्य अपने भायों के मद्य विभाजित कर दिया था तौपसिन सी होमायू अगला कोश्चन है मुगल सासक अकबर के द्वारा किस सिक्ग गुरू को अमरस्तर में मंदर निर्माल के लिए पान सो बीगे जमीन दान में दी गई थी तौपसिन भी रामदास पंदर सो चीटर इसवी में अकबर और राणा प्रताप के मद्य हल्दी घाटे का योद हुआ था अकबर के सेनापती कौन थे तौपसिन ए मान सिंग पेटी कोट सरकार या परदा सासन किस मुगल सासक के समय विद्दमान था तौपसिन भी रज नामा किस मुगल सासक ने सिंग अस्पा बा दो अस्पा परथा की सुरुवात की थी तौपसिन ए जहांगीर साहा जहां के बचपन का नाम क्या था तौपसिन ए खुर्रम किस मुगल सासक को आलमगीर की उपादी प्रदान की गई थी अब करेंगे आधुनिक भारत का इतियाज जिसमें पहला कोश्चन है जिम्स प्रतम का राजदूत जो जहांगीर के दर्वार में आया था अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्टरी कहां इस्तापित की थी तौपसन सी सूरत बासको डिगामा का स्वागत करने वाला भारतिय सासक था तो जम्मोरिन अंग्रेजों का फोर्ट विलियम इस्तित है तौपसने कलकत्ता में बासको डिगामा काली कट कप पहुँचा था तो 1498 बेस भी में डचो ने पर्थम व्यापारिक कोठी कहां पर स्थापित की तो मसूली पटनम अगला कोशने मद्रास की स्थापना किस ने की थी तौपसन सी फ्रांसिस टे नादिर साह का क्रमण किस मुगल सासक के काल में हुआ था तौपसन भी मुहम्मद साह किस मुगल सासक ने राजा रामोहन राय को राजा की उपादी दी थी तो अकबर दुतिये अगला है कोशन बंगाल के किस नबाब ने यूरोपियों की तुलना मधुमक्यों से की थी तौपसन अलिवर्दी खा निम्न में से कौन सा नबाब सिरा जुद्धौला का अत्यदिक विस्वास पात्र था तो मीर जमदान किसके काल में बलाएक हौल की गदुर गटना हुई तौपसन अलिवर्दी तौपसन सिरा जुद्धौला तौपसन C हो जाएगा सालवाई की संदी के दौरान चौथ क्या था तो चौथ क्या था गाई आपसन है मराठो दौरा लिया जाने बाला कर्था सिवा जी ने छुरा मार कर किसकी हथ्या कर दी थी तौप जलखा सिवा जी के सासनकाल में विदेशी मामलों का मंत्री क्या कहलाता था तो सुमंत निम्न मैंसे कौन सा पहला किला था जिससे सिवाजी ने जीता था तौपसन सी तोरान का किला सिवाजी निम्न मैंसे किस किले में पैदा हुए थे तो सिवनेर मुगलों और मराटों के बीच संगर्स किसके राजकाल में प्रारम हुआ तो औरंग जेप रायत बाड़ी प्रथा लागू थी तॉपसन सी बंबई और मद्रास दादा भाय नौरोजी ने प्रतम भार बारती दन की निकासी को अपने किस लेक में स्पस्ट किया तॉपसन ए इंगलेंड डेप्ट टू इंडिया विटले कमीशन का संबन्ध था तॉपसन ए स्रंप से निम्न मैं से किस ने 1857 स्पी के विद्रो को भारती स्वतंतरता का संगराम कहा तो बीडी सावर कर मेरट की क्रांती का स्री गनेश कब हुआ तॉपसन भी 10 मई 1857 में किस समकालिन सांसाथ ने 1857 इसवी के विद्रो को राष्ट्रिय विद्रो की संग्या दी तो डिजराईली मौपला विद्रो कहां पर हुआ था तो मालाबार में मुंडा अधिवासियों के विद्रो का नेताक था तो बिरसा किसने 1844 इसवी के करीब पंजाब में कूका अंदोलन को प्रारम किया तॉपसन भी भगत जबाहर मल ने पागल पंदी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी तॉपसन सी करम सहाने की थी फर्स्ट बार ओफ इंडियन इंडिपेंडेंस 1857 के लेखा के तो बीडी सावर कर 1909 के भारस सरकार अधिनियम द्वारा लागू प्राबदान किया थे तॉपसन ने सांप्रदायक निर्वाचक मंडल का बिस्तार किया गया गला कोशन मनता है मान टेग्यू चेम्स फोर्ट सुधार का मुख्यो देश से था तॉपसन ने प्रांतों में दोयजे सासन की विवस्त था कलकत्ता में सर्बोच नियायले के स्थापना हुई थी तॉपसन ने 1773 सभी के रेग्यूलेटिंग एक्ट के द्वारा हुई थी स्वामी विवेका नंद ने विश्त धर्म संसत में कब भाग लिया था तो 1893 सभी में 19 सभी सदी में नव हिंदूबाद के प्रेणिता कौन थे तॉपसन सी स्वामी विवेका नंद सत्य सोदक समाज मंडल के स्थापना की थी तो जोतिबा फूले किस समाज सुधारक ने विदबा विवा को प्रोसान दिया था तो उपसन भी इस्वर चंद विद्या सागर ने सही क्रम में लिखिए तो इसका क्या होगा उपसन डी पहले देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना होई फिर आरे समाज उसके बाद थियोसोपिकल सोसाइटी लास्ट में रामक्रस्ण मिसन जोतिबा फूले किसे से संबन देता है तो जाती बिरोधी अंदोलन गांधी जी ने पहला किसान अंदोलन कहां प्रारम किया था तो उपसन भी चंपारण में अगला है आल इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस के प्रथम अध्यच कौन थे तो उपसने लाला लाच पत्राय बढ़ना क्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागो किया तुलिटन बनारस इस सेंट्रल हिंदू कॉलेज जो बाद में बनारस हिंदू विस्व ध्याले के नाम से प्रसिद हुआ किसके दोरा इस्तापित किया गया था तो मदन मोहन मालविये के दोरा भारत की प्रतम राष्टिय समाचार एजेंसी थी तॉपसन डी दा एसोसियेटेट प्रेस आप इंडिया भारतिय सिबिल सेवा किसके काल में प्रारम हुई तॉपसन डी लाड कार्ण बालिस अगला है बढ़ना क्यूलर प्रेस एक किसने अटाया तॉपसन ए लाड रिपन भारत में तार बेवस्ता का प्रारम किसके काल में हुआ तो डल हो जी भारत के अंतिम गवर्णार जनरल कौन थे तो सी राज गोपाला चारे निमलिकित में से भारत में सरप्रतम किस राज ने साहयक संदी पर हस्ताचर किये थे तॉपसन सी हैदराबाद के निजाम भारत छोड़ों अंदोलन का प्रस्ताओ कांग्रेस के किस स्थान पर आयोजित हुए अधिवेशन में पारित किया गया था तॉपसन भी बंबई किसने रूनी बादी हिंदू भावना का लाब उठाने के उद्देश से सीवाजी एवं गणेस उत्सबों को बढ़ाबा दिया तॉपसन भी बीजी तिलक असायोग अंदोलन के प्रस्ताओ को सरप्रतम किस अधिवेशन के दोरान सुईकार किया गया था तो कलकत्ता अगला कोशन भारत में प्रतक सोतंत्र मुस्लिम राज के विचार को दोनित किया था तो मुहम्मद एकवाल ने साइमन कमीसन से भारत असंतुष्ट क्यों थे तो इसमें कोई भी सदस भारतिय नहीं था कुशन है सोतंत्ता मेरा जनमसिद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा या किसने कहा था तो लोकमन तिलक भारतिय समिदान सबा की प्रारूप समिती के अध्यच्च कौन थे तो बी आर अमबेड कर बीडी साबरकर को किस केस में अवियुक्त ठैराया गया था तो नासिक सड़ेंत्र साइमन कमीशन को भारत में क्या कहा गया था तो सुएट कमीशन और आज का लास्ट कोश्चन है भारतिय रष्ठी कॉंग्रेस की स्थापना किस गवर्नर जनर्रल के काल में होई तो लाड डफरें तो आज किस वीडियो में इतना ही थैंक्यू धन्यवाद आपका दिन सुबर है